नमस्कार साथियों, BiharaSTET आज आ सकती है महत्वपूर्ण फैसला या आज हो सकता है महत्वपूर्ण दिन सभी के लिए, क्योंकि आज आप सभी को पता है कि जो Blind federation केस है उसका जो कॉज लिस्ट है देख सकते हैं यह फर्स्ट नंबर पर ही आया हुआ है। जब फर्स्ट नंबर पर लिस्टेड है इसका मतलब है कि यह महत्वपूर्ण है और सागर सर जो ये सरकार है वह इस पर जागरूक है और कहीं ना कहीं वह इस पर आज बहाली करने के मूड में है और वह जल्दी फैसला करवाना चाहती है। तो आज का जो महत्वपूर्ण दिन हो सकता है वो दो फैसले के लिए हो सकता है। पहला समझिए कि जो चार प्रतिशत दिव्यांगजनों का आरक्षण है वो पहले ही सरकार जो महाधिवक्ता वो ओरल रूप से कह दिए हैं कि सरकार ने मान ली है। अगर वह मान ली है तो अपना दायर कर सकते हैं। और उसके बाद दूसरा जो बनता है कि कुछ दिनों के लिए लीव दे दिया जाए। लीव भी इस प्रकार से दिया जाए कि चार प्रतिशत सीट को छोड़कर सभी जगहों पर बहाली या नियुक्ति जो है से कर दी जाए। और लीव क्यों दी जाए, चूंकि हो सकता है कि ब्लाइंड जो दिव्यांगजन है वो यह मांग करे कि जहाँ जहाँ हमने फॉर्म अभी तक अप्लाई नहीं किए हम वो सभी जगह पे फॉर्म अप्लाई करने का मौका दिया जाए, तो ये दिया जा सकता है। तो ये महत्वपूर्ण फैसला आज हो सकता है। या तो चार प्रतिशत जो आरक्षण है उसमें जो है से सरकार पूरी तरह से मान ले, लिखित बयान दे दे, या दूसरा जो है वह दिव्यांगजनों के लिए कुछ दिनों का लीव दिया जाए कि आप जो है इन सीटों पर जो भी बचा हुआ है, ऐसा बहुत सारे न्यूज़पेपर और न्यूज़ चैनल वाले बता रहे हैं। लेकिन अब सरकार क्या करती है तो उसकी मंशा है और कोर्ट में क्या वह बयान देती है। लेकिन आज का दिन महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि फर्स्ट नंबर पर जब ये जो Blind federation केस है सी डब्ल्यू जे सी नंबर इतना जो है उसका कॉज लिस्ट पे लिस्टेड है फर्स्ट नंबर पर, तो आज भी टाइम भी दे दिया गया है साढ़े दस बजे। तो देखिए इतना जल्दी तो नहीं होने वाला है, लेकिन जहाँ तक ये सवाल है तो आ, कुछ ना कुछ तो इसमें टाइम लगेगा ही। लेकिन अगर सरकार चाहती है तो चार प्रतिशत दिव्यांगजनों को सीट को छोड़कर और वो आगे बढ़ सकती है और बहाली प्रक्रिया को जो जून में वो बोल रही है वो प्रक्रिया शुरुआत की जा सकती है। और यही सब बातें हैं आज। तो अब देखते हैं कि आज क्या होता है। साढ़े दस बजे फैसला आना है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे।